नमस्कार दोस्तों, महात्मा गांधी के हत्यारे नाथूराम Godse को 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को फांसी दे दी गई। 30 जनवरी 1948 को नाथूराम Godse ने गांधी जी के सीने पर तीन गोलियां दागकर उनकी हत्या कर दी थी। पर हत्या करने और हत्यारे के फांसी हो जाने तक पूरे इंसिडेंट के बाद एक सवाल जोर पकड़ता है कि आखिर क्यों नाथूराम Godse ने गांधी जी की हत्या कर दी। इसके लिए Godse के पास कौन सी बड़ी और असली वजह थी? चलिए जानते हैं इसके बारे में।
ये आजाद भारत में हुआ सबसे घिनौना गुनाह था। ये आजादी के सबसे बड़े नायक को खामोश करने की कायराना साजिश थी। नाथूराम Godse एक ऐसा शख्स जिसने नफरत और हिंसा के हथियार से सत्य और अहिंसा के पुजारी पर हमला किया।
Why I Killed Gandhi platform, citing that it glorifies Gandhi's killer.
मैंने गांधी जी का वध किया।
But do you all know the real story behind Mahatma Gandhi's assassination and who was this infamous Nathuram Godse? Let's tell you the story.
और जिस प्रकार एक हारा हुआ जुआरी दांव पर दांव लगाता चला जाता है, उसी प्रकार गांधी जी भी दांव पर दांव लगाते चले।
क्या आपको पता है कि Godse के पहले प्रेरणा स्रोत गांधी जी ही थे? इस तरह की बातें सामने आती रहती हैं, पर फिर गांधी के प्रति ये समर्थन धीरे धीरे नफरत में तब्दील हो गया। नाथूराम Godse का जन्म 19 मई 1910 को महाराष्ट्र के पुणे के पास ही बारामती में हुआ था, जो कि ब्राह्मण परिवार में पैदा हुए कट्टर हिंदू समर्थक थे। पहली बार गांधी जी के सत्याग्रह आंदोलन की वजह से जब Godse जेल गए तो वहीं से नाथूराम के मन में गांधी के लिए नफरत के भाव उभर आए। कई ऐसे पल भी आए जब यह नफरत और बढ़ती गई और फिर उन्नीस सौ सैंतीस में वीर सावरकर को Godse ने अपना गुरु मान लिया। देश के बंटवारे से Godse हिल चुका था, उसके अंतिम बयान से तो ऐसा ही लगता है। दरअसल कहते हैं कि देश के बंटवारे से Godse डिस्ट्रेस्ड था। बंटवारे की वजह से उसके मन में गांधी जी के लिए नफरत और बढ़ गई। फिर जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को तो Godse, उसके साथियों और एक एक हिंदूवादी नेताओं ने तो इसके लिए शोक दिवस तक मना डाला। ऐसा इस वजह से क्योंकि तमाम संगठनों के साथ ही Godse मानता था कि भारत के बंटवारे था और तब जो सांप्रदायिक हिंसा हुई उसमें लाखों हिंदुओं के मारे जाने के जिम्मेदार महात्मा गांधी हैं। ऐसे में उन लोगों ने गांधी जी की हत्या की पूरी प्लानिंग की और दिल्ली के बिरला भवन में जब प्रार्थना सभा खत्म हुई तो महात्मा गांधी बाहर निकलने लगे और इसी दौरान उनके पैर छूने का बहाना करते हुए Godse झुका और बेरेटा पिस्टल से उनको तीन गोलियां दाग दी। फिर चौथी गोली नारायण दत्तात्रेय आपटे ने दागी, जो Godse के साथी थे, जिसके बाद गांधी जी की जान चली गई। तत्काल पुलिस ने Godse और आपटे को धर लिया। मुकदमा चलने के बाद 15 नवंबर उन्नीस को अंबाला जेल में फांसी की सजा दोनों ही अपराधियों को दे दी गई। कहते हैं कि Godse को बकौल डोमिनिक लॉपियर और उनके अलावा लैरी कॉलिंस, पेरी मेसन की जासूसी कहानियां पढ़ने का शौक था। वो बहादुरी के कारनामों पर बेस्ड फिल्में देखा करते थे। नाथूराम Godse के भाई गोपाल Godse ने अपनी किताब गांधी वध क्यों में लिखा है कि गिरफ्तार होने के बाद Godse ने गांधी जी के पुत्र देवदास गांधी से मुलाकात भी की थी। जब वे Godse से मिलने थाने पहुंचे थे। गोपाल Godse ने अपनी किताब में लिखा है, देवदास शायद इस उम्मीद से आए होंगे कि उन्हें कोई वीभत्स चेहरे वाला गांधी के खून का प्यासा कातिल नजर आएगा, लेकिन नाथूराम सहज और सौम्य थे। उनका आत्मविश्वास बना हुआ था। देवदास ने जैसा सोचा होगा उससे एकदम उल्टा। नाथूराम ने देवदास गांधी से कहा, मैं नाथूराम विनायक Godse हूँ, हिंदी अखबार हिंदू राष्ट्र का संपादक। आज तुमने अपने पिता को खोया है, मेरी वजह से तुम्हें दुख पहुंचा है। तुम पर और तुम्हारे परिवार को जो दुख पहुंचा है इसका मुझे बड़ा दुख है। कृपया मेरा यकीन करो, मैंने यह काम किसी व्यक्तिगत रंजिश के चलते नहीं किया है। ना तो मुझे तुमसे कोई द्वेष है और ना ही कोई खराब भाव। देवदास ने तब पूछा, तब तुमने ऐसा क्यों किया? जवाब में नाथूराम ने कहा, केवल और केवल राजनीतिक वजह से। नाथूराम ने देवदास से अपना पक्ष रखने के लिए समय मांगा, लेकिन पुलिस ने उसे ऐसा नहीं करने दिया। अदालत में नाथूराम ने अपना पक्ष रखा था, जिस पर अदालत ने पाबंदी लगा दी। गोपाल Godse ने अपनी पुस्तक में नाथूराम की वसीयत का जिक्र किया है, जिसकी आखिरी लाइन है, अगर सरकार अदालत में दिए गए मेरे बयान पर से पाबंदी हटा लेती है, ऐसा जब भी हो मैं तुम्हें उसे प्रकाशित करने के लिए अधिकृत करता हूँ। ऐसे फिर नाथूराम के बयान में आखिर में क्या, उसमें नाथूराम के इन पहलुओं का जिक्र किया है। पहली बात, वह गांधी का सम्मान करता था। उसने कहा था, वह वीर सावरकर और गांधी जी ने जो लिखा है या बोला है मैंने उसे गंभीरता से पढ़ा है। मेरे विचार से पिछले तीस सालों के दौरान इन दोनों ने भारतीय लोगों के विचारों और कार्यों पर जितना असर डाला है उतना किसी और चीज़ ने नहीं डाला। दूसरी बात जो नाथूराम ने कही, इनको पढ़ने और सोचने के बाद मेरा यकीन इस बात में हुआ कि मेरा पहला दायित्व हिंदुत्व और हिंदुओं के लिए है। एक देशभक्त और विश्व नागरिक होने के नाते तीस करोड़ हिंदुओं की स्वतंत्रता और हितों की रक्षा अपने आप पूरे भारत की रक्षा होगी, जहां दुनिया का प्रत्येक पांचवा शख्स रहता है। इस सोच ने मुझे हिंदू संगठन की विचारधारा और कार्यक्रम के नज़दीक किया। मेरे विचार से यही विचारधारा हिंदुस्तान को आज़ादी दिला सकती है और उसे कायम रख सकती है। इस नज़रिए के बाद नाथूराम ने गांधी जी के बारे में सोचा। बत्तीस सालों तक विचारों में उत्तेजना भरने वाले और गांधी जी ने जब मुस्लिमों के पक्ष में अपना अंतिम उपवास रखा तो मैं इस नतीजे पर पहुंच गया कि गांधी जी के अस्तित्व को तुरंत खत्म करना होगा। गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में भारतीय समुदाय के लोगों को हक दिलाने की दिशा में शानदार काम किया था, लेकिन जब वे भारत आए तो उनकी मानसिकता कुछ इस तरह की बन गई कि क्या सही है और क्या गलत, इसका फैसला लेने के लिए वे खुद को अंतिम जज मानने लगे। अगर देश को उनका नेतृत्व चाहिए तो यह उनकी अपराजकता का स्वीकार्य करने जैसा था। अगर देश उनके नेतृत्व को स्वीकार नहीं करता तो वे कांग्रेस से अलग राह पर चलने लगते। इस सोच ने नाथूराम को गांधी जी की हत्या करने के लिए उकसाया। नाथूराम ने भी कहा कि इस सोच के साथ दो रास्ते नहीं हो सकते, या तो कांग्रेस को गांधी जी के लिए अपना रास्ता छोड़ना होता और गांधी जी की सारी सोच, दर्शन और नज़रिए को अपनाना होता, या फिर गांधी जी के बिना ही आगे बढ़ना होता। तीसरा आरोप यह था कि गांधी जी ने पाकिस्तान के निर्माण में मदद की। नाथूराम ने कहा, जब कांग्रेस के दिग्गज नेता गांधी की सहमति से देश के बंटवारे पर फैसला कर रहे थे उस देश का जिसे हम पूजते रहते हैं। मैं भीषण गुस्से से भर रहा था। व्यक्तिगत तौर पर किसी के प्रति मेरी कोई दुर्भावना नहीं है, लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि मौजूदा सरकार का सम्मान नहीं करता, क्योंकि उनकी नीतियां मुस्लिमों के पक्ष में थीं, लेकिन उसी वक्त मैं ये साफ देख रहा हूं कि नीतियां केवल गांधी की मौजूदगी के चलते थीं। नाथूराम के तर्कों के साथ समस्याएं थीं, मसलन उसकी सोच थी कि गांधी जी के देश के बंटवारे के प्रति उत्साहित थे, जबकि इतिहास के मुताबिक मामला बिल्कुल उल्टा था। उन्होंने कहा कि कांग्रेस में गांधी जी तानाशाह थे, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि कांग्रेस के अंदर अपनी बात मनवाने के लिए गांधी जी को भूख हड़ताल करनी पड़ती। अब अगर ऐसा था तो किसी तानाशाह को आदेश देने के सिवा कुछ करने की जरूरत ही क्यों होगी। नाथूराम जी ने गांधी जी के अंतिम भूख हड़ताल, जो उन्होंने पाकिस्तान को फंड जारी करने से भारत के इनकार करने पर की थी, पर सवाल उठाए, लेकिन उन्होंने यह तब किया जब भारत अपने ही वादे से पीछे हट रहा था। गांधी जी ने इस मौके पर देश को सही एवं उपयुक्त रास्ता दिखाया। नाथूराम ने अदालत में जो भी कहा, तर्क के आधार पर उससे सहमत नहीं हुआ जा सकता। यह देवदास को दिए बयान से भी उल्टा है। केवल राजनीति के चलते उसने गांधी जी की हत्या नहीं की थी। वह गांधी जी की धर्मनिरपेक्षता विचारधारा से नफरत करता था। यह वास्तविक हिंदू धर्म भाव के उल्टा था। वास्तविकता यही है कि गांधी जी का कोई भी रास्ता या तरीका ऐसा नहीं था जिस पर सवाल उठाए जा सकें। यही वजह है कि दशकों बाद भी एक राजनेता के तौर पर उनकी वैश्विक साख कायम है। साल उन्नीस सौ उनचास में गांधी जी के बारे में जॉर्ज ऑरवेल ने लिखा था, सौंदर्यबोध के लिहाज से कोई गांधी के प्रति वैमनस्य रख सकता है, जैसा कि मैं महसूस कर रहा हूँ। कोई उनके महात्मा होने के दावे को भी खारिज कर सकता है, हालांकि महात्मा होने का दावा उन्होंने खुद भी नहीं किया। कोई साधुता को आदर्श के तौर पर ही खारिज कर सकता है और कोई इसलिए ये मान सकता है कि गांधी का मूल भाव मानव विरोधी और प्रतिक्रियावादी था। लेकिन एक राजनेता के तौर पर देखने पर और मौजूदा समय के दूसरे तमाम राजनेताओं से तुलना करने पर हम पाते हैं कि वे अपने पीछे कितना सुगंधित एहसास छोड़कर गए हैं। 2022 में गांधी जी के बारे में आज भी यही सच है, जबकि नाथूराम Godse की शिकायतें समय की धुंध में गायब हो चुकी हैं। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।